अलताफ के मौत पर योगी सरकार विवक्ष के निसाने पर आ गई है क्योंकि दो फिट की उची नलकी टोटी से टी-शेट में लगी हुई रसी से कोई फासी लगा कर आत्मत्या कैसे कर लेगा जबकि अलताफ पांच फिट छे इंच का था तो सवाल तो उठे गई यह पूरा मामला यूपी के कास गंज का है कास गंज पुलिस ने 22 साल के अलताफ को एक नावालिक लड़की के अगवा होने के मामले में 8 नवंबर को पूश ताज के लिए ले गई थी मगर 9 नवंबर को अलताफ के मौत के खबर सामने आई वहीं पुलिस का कहना है कि कास गंज कोतवाली में अलताफ सोचाले में गया था और वहीं पर नल की टोटी से टीशर्ट में लगी हुई रसी के सहारे उसने फासी लगा ली मगर ये बात इसलिए हजम नहीं हो रही है क्योंकि 5 फिट 6 इं पुलिस ने परतारना की ऐसा आरोप परिवार के तरफ से लगाया जा रहा है पहले सुने परिवार ने क्या कुछ आरोप लगाया है उसके बाद पुलिस की कितनी सफाई इस मामले में दी है वो भी हम आपको सुनाएंगे मगर सबसे पहले आप परिवार क्या कह रहे हैं वो आपके बेटे की हत्या है आप लत्या करी गईये उसकी पर खुद गुशी नहीं करता है जा लड़की की मैटर मेरा लड़का काम करके आया था प्रोटी खाने वेठा टैसी उठा ले गए के लड़की का है चक में ले गए और हमें मिलने नहीं दिया जब हमारा लड़का जी खड़ में पहुचा दिया, तब ख़बर करिये, सोभी, हमारे मौले के दान पुराना उसने, तब हम सब पुरा मौला भागते गए, तो अभी नहीं दिखाया, पोस्माडम से पहले दिखाते हैं, दिखाते हैं, नहीं दिखाते हैं, कई निसाने, क्या बड़ा बेटा था आपकी घर में है, और कमाने वाला कॉम कोन है, वहीं कास गंज के स्पी रोवन परमोद बोत्रे ले, इस पूरे मामले में भी क्या जानकारी दी है, अब वो भी आप सुने, देखे, कोतवाली कास गंज में, एक 366 IPC के प्रकरण के संधर्व में, एक व्यक्ति जिसका नाम अलताफ सनव चाहत्मिया है, उसको ठाने में अली मॉनिंग बुलाया गया था, उसने उस्ताज के दोरान, वहां पे पेटे पुलिस कर्मी से उसको वाश रूम जाने हैं तो रूद न किया था, जिसमें हवालात में बने वाश रूम में उसको भीजा गया, उसने एक काले कलर का जैकेट जो पहना था, उसमें हुड में लगे हुए एक नाडे से उसने जो वाश रूम का जो नल है, उसमें फसा के अपना गला घुटने की खुटने जो है, वो में कुक्चार पांदस मिट जलने के उपरांद उसकी मृत्यू हुई है, इस प्रकरण में पंचारत नमा भर के पोस्ट मॉटम किया जाएगा, साथी में इस प्रकरण में जो पुलिस कर्मियों के लापरवाई इसमें है, उनके खिलाफ एक सस्पेंशन का आदेश मेरे किया जाए, वहीं अलताफ की जो पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आई है, उसमें कहा गया है कि मौत हैंगें यानि की दम भुटने की वज़े से हुई है, मगर सवाल अभी बरकरार है कि दो फीट की उची नलकी टोटी से फासी कोई कैसे लगा सकता है, तमाम ख़बरों को जानन के लिए देखते रहे हैं, प्रहाट टाइक जाएंगें